दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। शाहरुख खान ने जिस तरह से 2023 में अपने दुश्मनों का मुंह पे ताला लगा दिया, करारा तमाचा मारा हेटर्स को, बॉयकॉट गैंग को, और बॉलीवुड को ऐसा बचाया दोस्तों कि बॉलीवुड मतलब छा गई। दो दो फिल्म 500 करोड़ की दे दी, 1000 करोड़ की फिल्में दे दी, कमाल कर दिया। मतलब किसी ने सोचा नहीं था, बहुत कम ऐसे लोगों ने सोचा होगा कि ऐसा होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों ने सोचा था कि भाई ऐसा नहीं होने वाला है, साउथ का दबदबा होगा, लेकिन साउथ से भी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ बॉलीवुड को। और अकेले दोस्तों शाहरुख खान ने बहुत सारे इंडस्ट्री के पूरे साल मिला ले और शाहरुख खान के सिर्फ 3 फिल्म मिला ले, उस इंडस्ट्री पे भारी पड़ गए शाहरुख खान की 3 फिल्म। बहुत बड़ी बात है दोस्तों। अब इस साल कोई फिल्म नहीं आ रही है, लेकिन मॉर्निंग में मैंने देखा ये कुछ वीडियो बन रहे हैं किंग के ऊपर कि किंग का टीजर रिलीज होने वाला है और किंग का जो टीजर है वो सेंसर के लिए गया था, सेंसर से पास हो गया है, यूएस सर्टिफिकेट मिल गया है। टीजर का जो लेंथ है वो 1 मिनट 34 सेकेंड का है। ऐसा दोस्तों सोशल मीडिया पे सेंसर के तस्वीरें वायरल हो रही है, जो पहले इस तरह की तस्वीरें हम देखते थे जवान के टाइम पे, डंकी के टाइम पे, पठान के टाइम पे, लेकिन फ़र्क इतना है कि उस वक्त पे वो सारी ओरिजिनल हुआ करती थी और ये एडिटेड है। क्योंकि मुझसे भी बहुत सारे सवाल इंस्टाग्राम पे और ट्विटर पे आके फैंस पूछ रहे हैं कि भाई सेंसर से पास हो गया है किंग का टीज़र और आप अभी तक सो रहे हो, जल्दी से वीडियो बनाओ, बताओ टीजर कैसा है, किस तरह का होगा। तो दोस्तों मैं, मैंने जब देखा तो आपके भेजने से पहले ही मैंने देख लिया था, रात में ही कुछ फैंस ने इसे एडिट कर दिया और फैला दिया और काफ़ी तेज़ी से वायरल हो गया। बहुत सारे जो यूट्यूबर हैं जो वीडियो बनाए इसके ऊपर वो कंफ्यूज हो गए क्या है भाई, लेकिन अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये एडिटेड है। दो तीन ऐसी गलतियां हैं जिससे पता चल जाता है कि भाई ये फैन, फैन का एडिट किया हुआ है, क्योंकि फैंस भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है इस फिल्म को लेके, और होना भी चाहिए भाई, बहुत बड़ी फिल्म है, इस फिल्म की चर्चाएं हो रही है। शाहरुख खान का जो लुक अभी हाल में देखा गया वो दोस्तों इंटरनेट पे बवाल कर रही है, इंटरनेट को तोड़ फोड़ दी है, काफ़ी वायरल हो रही है और इस फिल्म से उम्मीदें बहुत ज़्यादा है। और इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं सुजय घोष, SIDHARTH ANAND जुड़े हुए हैं इस फिल्म के साथ और बहुत बड़े स्केल पे इस फिल्म को माउंट किया गया है। शाहरुख खान इस फिल्म में डॉन प्ले कर रहे हैं, ये बहुत कहीं ना कहीं फैंस को एक्साइट कर रहा है कि डॉन इस बार कैसा देखने को मिलेगा। फरहान अख्तर वाला जो डॉन है उससे सिमिलर होगा, अलग होगा, कितना डार्क शेड होगा, क्या होगा, कैरेक्टर कैसा होगा, वो सारी बातें दोस्तों जब शूटिंग शुरू होगी तो धीरे धीरे करके कि करके मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। लेकिन फिलहाल टीजर की कोई जानकारी नहीं है। ये पता है कि अगले महीने के एंड तक इस फिल्म का अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा और क्या पता जून के बाद, यानी जून में इस फिल्म पे काम शुरू होगा, तो हो सकता है पहले प्रोमो शूट हो, फोटो शूट हो और उसके बाद इस फिल्म का अनाउंसमेंट कर दिया जाए, फिर जुलाई से प्रॉपर शूटिंग शुरू हो जाए। तो बहुत जल्द बहुत सारी जानकारी सामने आ जाएगी, मैं आप सभी को अपडेट कर दूंगा। आप लोग कमेंट करके बताएं कि इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड है। कमेंट करें क्यों एक्साइटेड हैं आप लोग। क्या आपको लगता है, एक सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं कि पिछले साल हमने देखा कि जवान पैंसठ करोड़ हिंदी में बिजनेस की, पठान पचपन करोड़ की, वॉर टू का बावन करोड़ था, चालीस करोड़, चालीस करोड़ छोड़ देते हैं, पचास करोड़ बात करते हैं, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान का पचास करोड़ से ज़्यादा था। तो इस साल कोई फिल्म पचास करोड़ से ज़्यादा बिजनेस करेगी या फिर सीधा दो हज़ार पच्चीस में किंग आके पचास करोड़ का बिजनेस करेगी? कितने सारे लोगों को ऐसा लगता है, कमेंट करके बताएं। और आप लोग कमेंट करेंगे, जोश के साथ कमेंट करेंगे तो मुझे भी बहुत मज़ा आएगा अपडेट्स निकाल के वीडियो बनाने में, क्योंकि इस वक्त पे बॉलीवुड बहुत ठंडा है और कोई बड़ी खबर आ नहीं रही है। तो आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करें, सब्सक्राइब करें।